नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है power factor. दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे power factor क्या होता है और यह कितने प्रकार का होता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं हम। सबसे पहले हम देखते हैं power factor क्या होता है। दोस्तों अगर हम इसकी सिंपल सी डिफिनेशन की बात करें तो इसकी डिफिनेशन होती है किसी भी एसी पावर सर्किट में वोल्टेज और करंट के बीच बनने वाले कोसाइन एंगल को power factor कहते हैं। या फिर इसकी दूसरी डिफिनेशन दोस्तों, वास्तविक पावर और आभासी पावर के अनुपात को power factor कहते हैं। इसको एक इमेज के माध्यम से समझते हैं, थोड़ा सा और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। तो जैसा कि इस इमेज में अगर आप देख पाएंगे दोस्तों, इस इमेज में हमारी ये वोल्टेज की और ये रेड वाली हमारी करंट की साइन वेव है। इन दोनों के बीच जो डिफरेंस आ रहा है, ये जो आप गैप देख रहे हैं, इसको हम power factor कहते हैं। दोस्तों हमारा जो power factor होता है उसकी मैक्सिमम वैल्यू जो होती है वो वन हो सकती है, वन से अधिक नहीं हो सकती है और इसकी कोई भी यूनिट नहीं होती है। दोस्तों इसकी मैक्सिमम वैल्यू वन क्यों होती है इसके बारे में हम देख लेते हैं, क्योंकि हमारी जो power factor का जो हमारा फॉर्मूला होता है, power factor is equal to क्या होता है, actual power upon apparent power, जो कि हमारी इस थ्योरी के माध्यम से निकल के आता है कि वास्तविक पावर या आभासी पावर के अनुपात को हम power factor कहते हैं। दोस्तों हम बात करते हैं power factor कितने प्रकार के होते हैं। दोस्तों हमारा जो power factor होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, unit power factor, lagging power factor और leading power factor. अब हम बात करते हैं हमारा जो power factor है वो unit power factor कब होता है। दोस्तों हमारा जो सर्किट होता है, अगर रजिस्टिव सर्किट होता है या फिर उस पर रजिस्टिव लोड होता है तो हमारा जो power factor जो होता है वो वन होता है दोस्तों। क्योंकि दोस्तों इसमें क्या होता है, हमारी जो करंट होती है, जो वोल्टेज होती है वो एक साथ चलती है और इनके बीच जो कोसाइन एंगल होता है वो क्या होता है दोस्तों, जीरो होता है। हमारा जो कॉस जीरो होता है उसकी वैल्यू क्या होती है, वन होती है। इसलिए हमारा जो रजिस्टिव लोड होता है वहाँ पर हमारा power factor वन होता है या फिर यूनिट होता है। दोस्तों ये सबसे अच्छा power factor माना जाता है। अब हम बात करते हैं Lagging power factor की। हमारा जो power factor है वो लैगिंग कब होता है। दोस्तों हमारा जो Lagging power factor होता है उसमें हमारा जो वोल्टेज होता है वो करंट से आगे चलता है, इसलिए हमारा जो power factor होता है वो Lagging power factor होता है। दोस्तों में हमारा जो वोल्टेज होता है वो आगे क्यों चलता है, क्योंकि हमारा जो इंडक्टिव कॉइल होती है या फिर जो हमारा इंडक्टिव लोड होता है वो हमारी एनर्जी किसमें सेव करता है, मैग्नेटिक फील्ड के रूप में सेव करता है। जो हमारी करंट होती है वो क्या करती है, पहले मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करती है, उसके बाद वो आगे बढ़ती है। तो जब तक हमारी करंट मैग्नेटिक फील्ड को जनरेट करती है, जब तक हमारा वोल्टेज क्या करता है वो आगे बढ़ जाता है। इस वजह से हमारा जो करंट होता है वो हमारे वोल्टेज से पीछे हो जाता है, इसलिए हमारा जो इंडक्टिव लोड होता है उसमें क्या होता है, हमारा power factor लैगिंग हो जाता है। दोस्तों हम बात करते हैं Leading power factor की। दोस्तों जो Leading power factor होता है उसमें हमारी जो करंट होती है वो वोल्टेज से आगे चलती है, जैसा कि इमेज में भी देख सकते हैं। जब हमारी वोल्टेज जीरो पर है तो हमारी जो करंट है वो पीक पर है। इस तरह से हमारी करंट क्या होती है, Leading power factor में आगे चलती है, हमारा जो वोल्टेज होता है वो करंट के पीछे चलता है। तो ये हमारा Leading power factor होता है दोस्तों। दोस्तों हमारा power factor लीडिंग कब होता है, जब हम सर्किट में कैपेसिटिव लोड ऐड करते हैं। जैसे ही कैपेसिटिव लोड ऐड करते हैं हमारा जो वोल्टेज होता है वो क्या होता है, पीछे हो जाता है, जबकि हमारी करंट आगे चली जाती है दोस्तों।
हमारा करंट दोस्तों कैपेसिटिव लोड में पीछे क्यों जाता है? क्योंकि हमारा जो कैपेसिटिव लोड होता है वो इलेक्ट्रिक एनर्जी को विद्युत छेद के रूप में स्टोर करता है। तो जब तक हमारा कैपेसिटर जो होता है या फिर हमारा कैपेसिटिव लोड होता है उसका वोल्टेज हमारे सोर्स वोल्टेज के बराबर नहीं हो जाता है, वो वोल्टेज को आगे नहीं बढ़ने देता है। इस दरमियान हमारा जो करंट होता है वो क्या होता है, हमारे वोल्टेज से आगे बढ़ जाता है। इस तरह से leading power factor में हमारा जो करंट होता है वो वोल्टेज के आगे चलता है और ये हमारा leading power factor कहलाता है। I hope दोस्तों आपको ये समझ में आ गया होगा कि हमारा जो power factor होता है वो लीडिंग कब होता है और लैगिंग कब होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।